दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में एक अपडेट पर बात करने वाले हैं। केंद्र सरकार यानी मोदी सरकार ने कल देर शाम को एक पेंशन का ऐलान किया, UPS पेंशन। तो दोस्तों, ये UPS पेंशन क्या है? जो सरकारी कर्मचारी हैं वो लगातार लंबे समय से मांग कर रहे थे कि उन्हें ओल्ड pension scheme का लाभ दिया जाए, लेकिन सरकार ने ओल्ड pension scheme की जगह UPS पेंशन जो स्कीम है वो दिया है। तो ये UPS जो पेंशन सिस्टम है या pension scheme है, ये क्या है, इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों NPS भी चल रहा था और सबसे मज़ेदार बात यह है दोस्तों, UPS आने के बाद भी NPS यानी कि न्यू पेंशन सिस्टम दो, जो कि 2004 में आया था, वो फिर भी जारी रहेगा। यानी कि सरकार के लिए NPS जो है वो अभी भी दुधारू पशु है। यानी कि UPS जो सिस्टम है वो आने के बाद भी सरकार NPS को जारी रखेगी। तो क्या कुछ अपडेट है, क्या कुछ है UPS पेंशन, किस तरीके से सरकारी जो कर्मचारी हैं, सेंटर जो एम्प्लॉइज हैं, केंद्र सरकार के जो कर्मचारी हैं, उनके लिए क्या इसमें फ़ायदा है, और दोस्तों क्या सरकार UPS की जो लेके आई है UPS पेंशन, क्या इसकी जगह ओल्ड pension scheme दे सकती थी? बिल्कुल दे सकती थी, लेकिन सरकार ने बीच का जो रास्ता है वो तलाशा है। अब इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि ये जो UPS पेंशन है आखिर इसमें फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या है। तो एक एक करके आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों, इसमें जो आप लोगों को पेंशन मिलेगी, अश्योर्ड जो पेंशन, पेंशन है 25 साल की सेवा पर, ठीक है, 25 साल बाद यदि आप रिटायर हो रहे हैं या स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति भी ले रहे हैं, आप लोग वीआरएस भी ले रहे हैं, 25 साल बाद आप लोगों को ये पेंशन मिलेगी। और 25 साल से पहले जॉब छोड़ने पर वो भी बताएंगे वो तब क्या मिलेगा, लेकिन ये पेंशन पाने के लिए आप लोगों को 25 साल की जॉब जो है वो करनी पड़ेगी। पहले क्या हो रहा था साथियों कि मान लो आपका कोई भी जॉब है, देखिए 20 साल की सेवा मान लो करनी ही करनी है, ठीक है, तब जाकर के आप लोग पेंशन पे जा सकते थे या वीआरएस ले सकते थे। लेकिन अब क्या है, ये जो अगर पेंशन आप लोगों को चाहिए UPS, ठीक है, UPS पेंशन आप लोगों को चाहिए तो आप लोगों को क्या करना होगा, 25 साल की नौकरी करनी होगी, तभी UPS का लाभ मिलेगा, अन्यथा लाभ तो मिलेगा लेकिन वो उतना नहीं मिलेगा। अब ये लोग क्या कर रहे हैं साथियों, देखिए सुनिश्चित पेंशन है, यूनिफाइड जो पेंशन सिस्टम है, स्कीम है, ये आप लोगों को दी गई है, एकीकृत पेंशन योजना। अब देखिए इसके क्या-क्या पॉइंट्स हैं वो आप लोग समझिए।
ठीक है साथियों, 25 साल की सेवा करने के बाद मिलेगा, ठीक है। और ये जो योजना है दोस्तों 1 अप्रैल 2025 से लागू होगी, 1 अप्रैल 2025 से। सबसे खास बात यह है कि 2004 से और 2000 मार्च 2025 तक जो रिटायर होंगे कर्मचारी, उनको भी इसका बेनिफिट्स दिया जाएगा। यानी कि मान लो कोई 2020 में रिटायर हो गया NPS में या किसी भी तरीके से, तो उसको भी इसका बेनिफिट्स दिया जाएगा। और अब जो है मोटा मोटी तौर पर कहें ना दोस्तों, 25 साल से कम की सर्विस पर, यानी कि 10 साल से कम अगर आप लोगों ने ये कोई भी गवर्नमेंट जॉब सेंटर एम्प्लॉय के रूप में करा और आप लोगों ने छोड़ दिया, तो आप लोगों को दस हज़ार रुपये पेंशन तो निश्चित तौर पर मिलेगी, अश्योर्ड रहेगा वो। यानी कि दस हज़ार रुपया तो आप लोगों को UPS में मिलेगा। कब? जब 10 साल से कम की आप लोग नौकरी करके उस जॉब को छोड़ देते हैं तो आप लोगों को दस हज़ार की पेंशन प्लस उसके साथ डीए जो है वो भी यहाँ पर मिलेगा। यानी कि कुल मिलाकर के मोदी सरकार ने ये किया है कि 10 साल से कम की जो जॉब है उसको छोड़ने पर आप लोगों को दस हज़ार प्लस डीए जो है, यानी महंगाई भत्ता है, वो पेंशन के रूप में मिलेगा 10 साल से कम को। और अगर आप लोगों को अश्योर्ड पेंशन चाहिए होगा तो उसके लिए 25 साल, यानी कि यूनिफाइड जो पेंशन सिस्टम है या स्कीम है, उसमें कम से कम जॉब जो है आप लोगों की पेंशन पाने के लिए वो होगी यहाँ पर 25 साल। अब दोस्तों 25 साल बाद आप लोगों को क्या मिलेगा तो वो देखिए, 25 साल की जॉब के बाद जब मान लो आप लोग रिटायर हो रहे हो या फिर उस जॉब को आप लोग क्विट कर रहे हो, छोड़ रहे हो, लेफ्ट कर रहे हो, तो आप लोगों को मिलेगा 50% आपकी बेसिक सैलरी का। क्या मिलेगा? 50% आप लोगों का बेसिक जो सैलरी है वो मिलेगी, प्लस में आप लोगों को उसका डियरनेस जो अलाउंसेज है वो भी यहाँ पर मिलने वाला है। ये एक तरीके से जो UPS पेंशन है उसका पहला फीचर्स, यानी कि 25 साल की जॉब के बाद आप लोगों को मिलेगा यहाँ पर दोस्तों एक अश्योर्ड पेंशन, जिसमें 50% आप लोगों का जो बेसिक है उसका मिलेगा, ठीक है ना, 25 साल की नौकरी पर उस पर डीए भी यहाँ पर मिलेगा। और 10 साल से कम अगर आप लोगों ने जॉब करा है तो वो आप लोगों को मिलेगा दस हज़ार प्लस में डीए, वो पेंशन, ठीक है, डीए प्लस दस हज़ार। आज की डेट में अगर मान लो मैं जो जॉब क्विट कर रहा हूँ आज की डेट में, तो मुझे दस हज़ार तो वो हो गए डीए, यानी कि पचास परसेंट से ज़्यादा है तो वहाँ पर कितना हो गया पाँच हज़ार। ये मान लो, मान लो मेरा बेसिक मान लो तीस हज़ार है, चालीस हज़ार है, तो आप लोग यहाँ पर ये जो दस हज़ार है ना ये फिक्स है, दस साल से कम की सर्विस पर दस हज़ार पर फिक्स है पेंशन के, और दस हज़ार का फिर जो डीए है वो भी मिलेगा। जैसे आज के दिन पचास परसेंट है तो दस हज़ार का आधा कितना हो गया, पाँच हज़ार हो गया। तो आज के दिन मान लो मैं जॉब क्विट करता हूँ तो मुझे पंद्रह हज़ार रुपये पेंशन आज के डीए और आज के ये जो दस हज़ार इनके अकॉर्डिंग मिलेगी। अब दोस्तों NPS भी जारी रहेगा और UPS भी जारी रहेगा, आप इनमें से कोई सा भी ले सकते हो, ठीक है। आप लोग कोई सा भी चूज कर सकते हो। यानी NPS में तो पहले से थे हम लोग, तो NPS में भी रह सकते हैं हम, या फिर UPS में से भी रह सकते हैं। यह योजना 1 अप्रैल 2025 से लागू की जाएगी और 25 साल की नौकरी पर आप लोगों को बेसिक पे का 50% पेंशन के रूप में यहाँ पर मिलेगा। यानी कि सबसे अगर बड़ी बात जो है वो ये है कि ये जो 25 साल है ना, ये यहाँ पर आप लोगों को सर्विस करनी होगी, तब आप लोगों को 50% बेसिक आप लोगों का जो था वो उसका और आप लोगों को डीए ये यहाँ पर मिलेगा। ठीक है साथियों, अब देखिए यहाँ पर देखिए अश्योर्ड यानी कि कर्मचारी की मौत होने के समय उसकी जो पेंशन मिलेगी तो उसका 60% आप लोगों को मिलेगा। ठीक है, यदि आप लोगों की डेथ हो जाती है पेंशन के समय तो 60% पेंशन के रूप में परिवार को यहाँ पर मिलेगा, जो कि NPS में नहीं था। और 10 साल से कम सर्विस होने पर अश्योर्ड मिनिमम पेंशन दस हज़ार रुपये महीना होगी और उसके साथ साथ इसमें महंगाई भत्ता मिलेगा। आज की डेट में ये करीब पंद्रह हज़ार रुपये है। इन तीनों पेंशन पर कौन कौन सी तीनों पेंशन है दोस्तों, देखिए एक तो पेंशन हो गया, जब आप लोग रिटायर होंगे 25 साल बाद तो आपको जो बेसिक है उसका 50% प्लस डीए ये मिलेगा। यानी कि बेसिक जैसे मान लो आज आपका पचास हज़ार रुपया है, ठीक है, और आप लोगों को पच्चीस हज़ार उसका आधा हो गया, तो पच्चीस हज़ार प्लस उस पर पचास परसेंट आज मान लो डीए मान लेते हैं, तो पचास परसेंट ये, तो पच्चीस हज़ार तो आपका बेसिक का आधा हो गया, प्लस में पचास परसेंट डी ए हो गया, तो वो जोड़ करके आप लोगों को मिलेगा। और द, जो कर्मचारी की मौत होने के समय उसकी जो पेंशन बनेगी तो उसका साठ परसेंट हुआ है, ठीक है, तो साठ परसेंट यहाँ पर पेंशन उनको मिलेगा, परिवार को मिलेगी अगर आपकी कैजुअलिटी में डेथ हो जाती है तब। इसके अलावा दोस्तों हर छः महीने की सर्विस के लिए वेतन का दस प्रतिशत लमसम अकाउंट मिले, लमसम अमाउंट मिलेगा। अगर किसी की तीस साल की सर्विस हो गई है तो उसे छः महीने की सैलरी भत्ते सहित का पैसा मिलेगा। ये ग्रेचुइटी के अलावा मिलेगा। जो ग्रेचुइटी मिलती है ना दोस्तों, जो ग्रेचुइटी मिलती है एक फंड सरकार की तरफ से दिया जाता है निश्चित तौर पर वो, तो ग्रेचुइटी के अलावा आप लोगों को अगर तीस साल की सर्विस हो गई है तो आपको छः महीने की सैलरी और भत्ते का पैसा मिलेगा। यानी कि आप लोगों ने तीस साल जॉब कर ली और फिर आप लोग जॉब को क्विट कर रहे हो, रिटायर हो रहे हो, तो आप लोगों को तीस साल की जॉब के बाद लास्ट जो छः महीने रहेंगे उनके नगद पैसे मिलेंगे और ये ग्रेचुइटी के अलावा रहेंगे। ठीक है साथियों, अब आप लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि दोस्तों कि ये जो आप लोगों का पैसा कट रहा था दस परसेंट जो NPS में कट रहा था तो वो कटता रहेगा, दस परसेंट डिडक्शन जो है आप लोगों का होगा, दस परसेंट जो राशि है वो कटती रहेगी। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों सरकार ने जो कुछ किया है उसमें एक और चीज़ महत्वपूर्ण बात यह है, सरकार अपना जो अंशदान है उसको बढ़ा रही है। क्या कर रही है? बढ़ा रही है। अब आप लोगों को जानेंगे कि ओल्ड, न्यू और जो यूनिफाइड जो pension scheme है इसमें क्या क्या अंतर है। OPS में क्या होता था दोस्तों, पचास परसेंट जो आप लोगों को बेसिक है उसका मिलता था, कर्मचारी को कोई योगदान नहीं देना पड़ता था, योजना में केवल सरकारी कर्मचारी शामिल थे। डियरनेस अलाउंस यानी कि महंगाई भत्ते का प्रावधान था, यानी हर छः महीने में महंगाई भत्ते के अकॉर्डिंग पेंशन बढ़ जाती थी। और 20 वर्ष की सेवा करने पर, जो मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि जैसे कोई जॉब पहले 20 साल करनी होती थी तो आप लोग रिटायरमेंट ले सकते थे या उसे क्विट कर सकते थे, लेकिन अब पेंशन पाने के लिए जो है UPS में 25 साल हो गए। तो ये पुरानी पेंशन ज़्यादा बेहतर थी। उसके बाद आया नई पेंशन, इसमें दोस्तों बाजार पर डिपेंडेड था। आप लोगों को याद होगा आपके आस पड़ोस में कोई ऐसे लोग होंगे जिनकी पाँच छः साल जिन्होंने जॉब की, उनकी पेंशन कितने रुपए बन रही थी, ग्यारह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये, सत्रह सौ रुपये। तो ये NPS में क्या होता था कि यहाँ पर सभी कर्मचारियों के लिए जो बाजारी सिस्टम लागू था कि भाई बाजार तय करेगा। चूँकि NPS का बाजार में निवेश होता था इसलिए बाजार के फायदे शामिल है। रिटायरमेंट के समय कुल जमा का साठ परसेंट एक मुश्त निकाला जा सकता है, शेष चालीस परसेंट पेंशन ग्रुप में फिक्स होता है। यानी कि NPS में क्या हो रहा था कि भाई सौ रुपया मान लो आप लोगों ने जमा कराया तो साठ आपको मिल गए, चालीस से आपको पेंशन दे रहे थे बाजार के अकॉर्डिंग, ये हो रहा था। अब जो Unified Pension Scheme आया इसमें क्या है, आखिरी वेतन का पचास परसेंट पेंशन मिलेगा, दस वर्ष से अधिक और पच्चीस वर्ष से कम में रिटायर हुए तो अनुपातिक रूप से मिलेगा, और दस साल से कम तो है दस हज़ार रुपया प्लस महंगाई भत्ता। फिर ग्यारह से लेके अगर आप लोग चौबीस तक हो रहे हो तो फिर आप लोगों को अलग तरीके से मिलेगा, और 25 साल में हो रहे हो आप लोग रिटायर या छोड़ कर रहे हो जॉब को तो 25 साल में आप लोगों को 50 परसेंट आप लोगों का बेसिक यानी कि मूल वेतन जो है वो मिलेगा। ठीक है दोस्तों, इसमें आप लोगों का 10 परसेंट कटता रहेगा। जो OPS थी उसमें कुछ नहीं कटता था, OPS में एक जीपीएफ अकाउंट होता था जिसमें आप लोग खुद ही अपना पैसा कटवा सकते थे, फिर वो आप लोगों को मिल जाता था रिटायरमेंट के समय, किसी भी समय आप लोग उसे निकलवा लेते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है, दस परसेंट आप लोगों का कटता रहेगा। सरकार इसमें साढ़े अट्ठारह परसेंट अपनी तरफ से राशि डालेगी। ठीक है, बाजार वगैरह का इसमें कोई चक्कर है नहीं। ठीक है दोस्तों, NPS वाले कर्मचारी भी इसमें शामिल हो, हो सकेंगे। अब देखिए कैसे क्या करना है। OPS में जैसे मान लो पेंशन कितनी मिलनी चाहिए थी वो OPS में, मूल वेतन का पचास परसेंट यानी पच्चीस हज़ार रुपये, यानी कि आप लोगों की पचास हज़ार मूल वेतन है आज के दिन। तो गणना देखिए किस तरीके से OPS में कितना मिलना था और UPS में कितना। यहाँ पर देखिए OPS में जैसे मान लो आप लोगों का पचास हज़ार वेतन था, उसका आधा कितना किया, पच्चीस हज़ार प्लस डीए। फैमिली पेंशन मूल वेतन का तीस परसेंट यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये प्लस डीए, और न्यूनतम पेंशन इसमें थी नौ हज़ार रुपये। ठीक है, तो मूल वेतन का पचास परसेंट की पच्चीस हज़ार प्लस डीए मिलता था OPS में, और फैमिली पेंशन पंद्रह हज़ार रुपये हो जाती थी तीस परसेंट, और यहाँ पर न्यूनतम जो पेंशन थी OPS में वो नौ हज़ार रुपया थी। अब UPS में देखिए मूल वेतन का पचास परसेंट प्लस डीए यानी कि पच-, पचास हज़ार का आधा कितना हो गया, पच्चीस प्लस डी आर मिलेगा। इसके अलावा फैमिली पेंशन यहाँ पे तीस हज़ार रुपये हो जाएगी, यहाँ पे कितनी थी, पंद्रह हज़ार रुपये थी। और न्यूनतम पेंशन वहाँ पे नौ हज़ार था OPS में, यहाँ पे दस हज़ार रुपये था। और UPS ग्रेच्युटी में नुकसान, ये ग्रेच्युटी जो है ये यहाँ पर दोस्तों थोड़ा नुकसानदायक साबित होने वाली है, क्योंकि जो पहले कितना मिल सकता था वो यहाँ पर लोगों के सामने है। ठीक है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप लोग पूरा का पूरा इस पेंशन स्कीम को किस तरीके से समझना है वो देखिए। नई स्कीम किस तरह फ़ायदेमंद, मूल वेतन की पचास प्रतिशत राशि पेंशन के रूप में मिलेगी, सरकार ने इसकी गारंटी दी है। गणना का फार्मूला क्या है, बेसिक सैलरी का पचास परसेंट आप लोगों को मिलेगा। इसके अलावा पचास परसेंट राशि किस शर्त पर मिलेगी, नौकरी को न्यूनतम पच्चीस साल होने चाहिए। मेरी नौकरी कम साल की है, न्यूनतम दस साल की नौकरी से रिटायर हुए तो दस हज़ार रुपये प्लस डीए मिलेगा। इसका बोझ कर्मचारी पर पड़ेगा क्योंकि दस परसेंट योगदान आप लोगों को देना पड़ेगा। सरकार साढ़े अठारह परसेंट करेगी। सरकार अपना जो योगदान दे रही है साढ़े अठारह परसेंट का, उसको हर तीन साल में समीक्षा करेगी कि उसे बढ़ाना है, क्या करना है। फैमिली पेंशन की सुविधा कब तक है, तो कर्मचारी की मौत पर फैमिली पेंशन मिलेगी, जीवन साथी को बेसिक सैलरी की साठ परसेंट मिलेगी। गणना मृत्यु के वक्त आखिरी महीने की बेसिक सैलरी से होगी, यानी कि अगर आप लोगों की डेथ हो जाती है पेंशन आने के बाद तो आपकी फैमिली को साठ परसेंट पेंशन मिलेगी, जो बेसिक का उसका सिक्सटी परसेंट मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पर है। रेट्रोस्पेक्टिव लागू होगी, UPS का फ़ायदा वे भी ले सकेंगे। दो, जो दो हज़ार चार के बाद NPS के तहत रिटायर हुए, जो रिटायर हो गया NPS के तहत उनको भी लाभ यहाँ पर मिलेगा। क्या NPS वाले UPS चुन सकेंगे? बिल्कुल चुन सकेंगे दोस्तों। दोनों ऑप्शन में से NPS और UPS में से आप लोगों को एक विकल्प देना पड़ेगा, आप लोग कोई सा भी दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, NPS से ज़्यादा बेहतर है UPS, ठीक है। वो कहते हैं ना भागते चोर की लंगोट सही, तो वो लंगोट वाली चीज़ है ना, वो है कि कम से कम कुछ तो आया हासिल इससे में। ये जो दस हज़ार रुपये जो पेंशन दे रहे हैं कि भाई दस साल से कम क्विट करने पर, या कोई बेचारा रिटायर हो रहा है दस साल से कम करने पर, क्योंकि किसी की एज मान लो पचास साल में उसको अपने किसी परिजन की डेथ पर नौकरी मिली, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय था उसकी जगह वो लगा कैजुअल्टी, डेथ कैजुअल्टी पे, उसकी मान लो एज उस टाइम पे पचास साल थी, उसने तो बेचारा ने दस साल ही नौकरी की है, तो उसको पहले कुछ नहीं मिल रहा था NPS में। कितने रुपए मिल रहे थे? बाईस सौ रुपये, तेईस सौ रुपये। अब कम से कम वो दस साल से कम पे क्विट कर रहा है, जॉब को छोड़ रहा है, ठीक है, या फिर वो रिटायर हो रहा है, तो उसको कम से कम आज के दिन दस हज़ार तो मिलेगा, प्लस में डीए भी मिलेगा, तो कम से कम ना से सही कुछ तो मिल रहा है, इसलिए थोड़ा सा UPS सही है। बाकी अगर दोस्तों ओवरऑल कहें ना तो ओल्ड पेंशन से ज़्यादा बेहतर कुछ नहीं है। यानी कि एक दिक्कत यहाँ पे क्या कर दी सरकार ने, पाँच साल बढ़ा दिए। जहाँ पर जो पेंशन बीस साल OPS में मिल रहा था, बीस साल बाद पेंशन के आप लोग हकदार हो रहे थे OPS में, ओल्ड पेंशन में, यहाँ पर UPS में उनको पाँच साल और बढ़ाया है, यानी कि पच्चीस साल कर दिया। सबसे बड़ा गैप ये है।
पहली बात तो ठीक है, सबसे बड़ा गैप यही है कि पाँच पच्चीस साल किया, ठीक है, और पच्चीस साल से पहले अगर आप क्विट कर रहे हैं या कुछ और कुछ हो रहा है तो फिर वो पेंशन साठ परसेंट के रूप में मिलेगी। ये आप लोग देखें कि राज्य सरकारें लागू करेंगे, ये देख सकते हैं आप लोग। एक मुश्त लाभ क्या है, ग्रेचुइटी के अलावा रिटायरमेंट की तारीख पर मासिक परिलब्धियों वेतन प्लस डीए का एक बटा दसवां हिस्सा नौकरी के हर छः महीने के लिए मिलेगा। पेंशन के अलावा ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं दोस्तों। तो देखिए पीएम मोदी ने भी इस बात के लिए कहा कि ये अच्छी स्कीम है, ये कहा है। खैर सरकारें अपना अपना पक्ष रखेंगे, इसमें कोई गलत है नहीं। आप क्या सोचते हैं इसको लेकर के और क्या आपको समझ में आया कि किस तरीके से ये Unified Pension सिस्टम है? दोस्तों कुल मिला के मोटे शब्दों में बात करूं तो 10 साल से कम की सर्विस पर आप लोगों को मिलेगी दस हज़ार पेंशन। जो पहले NPS में दो हज़ार भी नहीं मिल सकती थी वो अब दस हज़ार प्लस डीए मिलेगा। पच्चीस साल की आप लोगों ने गवर्नमेंट की जॉब कर ली, पच्चीस साल, ठीक है, तो वहाँ पर आप लोगों को उसका, आप लोगों का बेसिक का जो था पचास परसेंट मिलेगा प्लस डीए मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये पूरा स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, ये है, ठीक है दोस्तों। कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताएं, कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा ये सरकार का जो है UPS पेंशन सिस्टम, किस तरीके से आप लोग इसको देखते हैं। अपना कमेंट ज़रूर बताएं किस तरीके से आप लोग देखते हैं। मेरा विश्लेषण बताऊं तो दोस्तों ना से कुछ सही है, ठीक है दोस्तों, ना से कुछ यहाँ पर सही है। देखिए दस परसेंट कंट्रीब्यूशन अनचेंज रहेगा आप लोगों का, वो बना रहेगा। दस परसेंट आप लोगों की राशि है जो कटती रहेगी, जो कि OPS में नहीं देना पड़ता था कोई भी इस तरीके से, ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पर है। तो कैसा आप लोग देखते हैं इन सारी चीज़ों को, तो वो भी आप लोगों को ज़रूर बताना है दोस्तों, ठीक है ना। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। और ये योजना है एक अप्रैल 2025 से लागू होगी और 2004 से लेके और मार्च 2025 तक जो रिटायर होंगे उनको भी इसका एरियर मिलेगा। क्या मिलेगा? एरियर मिलेगा। उनको भी काफ़ी अच्छा लाभ होने वाला है। एरियर के साथ उसका ब्याज भी मिलेगा। क्या मिलेगा? एरियर के साथ उसका ब्याज भी मिलेगा। जैसे किसी के मान लो दस हज़ार, दस, दस, दस साल से कम होने पर छोड़ी थी दस हज़ार रुपये, तो पाँच साल हो गए उसको रिटायर हुए, उसको वो जो पैसा है ना वो मिलेगा दोस्तों उसको, ठीक है ना, उसका पैसा आप लोगों को मिलेगा यदि आप लोग रिटायर हो गए हैं तो, ठीक है दोस्तों। ये यहाँ पर है न्यूनतम दस वर्ष की सेवानिवृत्ति पर दस हज़ार रुपये प्रति माह, महंगाई सूच, सूच, सूचकांक यानी कि डीए सुनिश्चित पेंशन पर सब पे ये डीए लागू भी होगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर है UPS. सरकार को पता नहीं ओ पी ओ ओ नाम से कितना दिक्कत था, इतनी सारी चीज़ें की हैं, एकीकृत पेंशन फलाना धिमकाना, इससे बढ़िया था OPS, ठीक है। जब इतना ही सब कुछ कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत और कर्मचारियों के लिए बेहतर होता, ठीक है, उनकी खुशी और बेहतर होती।
लेकिन ना से कुछ सही मैं मानता हूँ इस चीज़ को कि ना से कुछ सही है UPS. आप क्या सोचते हैं ये ज़रूर बताएं, कमेंट में लिख दीजिएगा अपने जवाब। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। डिटेल्स में जब चीज़ें आएंगी तो और आप लोगों को समझाएंगे कि क्या कुछ अभी गजट नोटिफिकेशन आना चाहिए, इसका आएगा तो वो भी बताएंगे कितना क्या कुछ है। फिलहाल मान लो दस परसेंट आप लोगों का जो कट रहा था पैसा वो कटेगा, ठीक है। बाकी चीज़ें हमने आपको समझा दी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।